Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट science का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए science सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है chapter number 19 properties of magnetic field. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का Lecture नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आपको याद होगा कि इसके पहले का जो हमारा लेक्चर था, यानी कि पहला लेक्चर था, उसमें हमने बात किया था कि मैग्नेट्स क्या होते हैं, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज कुछ हमने चर्चा की थी north pole and south pole के बारे में, उसके मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस के बारे में भी थोड़ा सा आपको बताया था। एंड हमारा जो अर्थ होता है ये खुद ही एक मैग्नेट होता है। एंड लास्ट में हमने आपको मैग्नेटिक नीडल जो कि यूज होता है डायरेक्शंस पता करने के लिए कि अगर आपको नॉर्थ डायरेक्शन जाना है या तो साउथ डायरेक्शन जाना है या फिर ईस्ट एंड वेस्ट जाना है, तो आप किस प्रकार से अगर आप जंगल में खो जाते हो या फिर कहीं ऐसी जगह पे गुम हो जाते हो जहां पे आपको डायरेक्शन नहीं पता चलता है, तो मैग्नेटिक नीडल आप खुद से बना सकते हो और उससे डायरेक्शन का पता लगा सकते हो। तो वो लेक्चर अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देखना दोस्तों, पहला लेक्चर था, इसके जस्ट पहले हमने अपलोड किया हुआ था, बहुत काम का एंड बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था। और आज हमारा सेकंड लेक्चर है एंड आपको एक और चीज बता दें कि ये Lecture नंबर 2 जो है इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होने वाला है, यानी कि फाइनली आज ये जो चैप्टर है हमारा ये भी हो जाएगा कंप्लीट। तो आपका 19 चैप्टर 19 चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। तो बस एक चैप्टर बचेगा, 20 चैप्टर, उसको भी जल्द से जल्द कंप्लीट कर देंगे और आपका पूरा का पूरा science का जो सेवेंथ का science का सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। मैथ्स का तो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए आज का लेक्चर को शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमें जो पढ़ना है, जो टॉपिक का नाम है दोस्तों, उसको हम लोग लिखेंगे यहाँ पे, that is magnetic field. ठीक है, वी ऑल नो that, कल भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था magnetic field के बारे में, क्या होता है magnetic field. जैसे कि आप सभी को पता है दोस्तों कि मैग्नेट जो होते हैं ना, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही काम करते हैं। डायरेक्शन इन द सेंस कि आपका जो मैग्नेट होता है, जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे एक डायग्राम बनाने की कोशिश करूं यहाँ पे, फॉर एग्जांपल ये मेरा नॉर्थ डायरेक्शन इधर है और ये मेरा क्या है, साउथ डायरेक्शन है। तो ये नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल हो गया। हर मैग्नेट में जो बार मैग्नेट्स होते हैं, लंबे वाले मैग्नेट्स होते हैं, हर मैग्नेट में एक साइड नॉर्थ होता है, दूसरे साइड साउथ होता है। और वही जो जोन होता है उनका, ये जो पोल होते हैं ना, ये पोल जो जोन होता है उसमें ही जो मैग्नेट्स होते हैं वो सबसे शक्तिशाली और सबसे ताकतवर होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि कुछ भी आयरन के टुकड़े अगर होंगे, जो भी आयरन के टुकड़े होंगे वो सबसे ज्यादा कहाँ पे अटैक होंगे, यहाँ पे अटैच होंगे जाके, ठीक है ना। और नॉर्थ साउथ पोल पे भी उसी प्रकार अटैच होंगे, इसी प्रकार सबसे ज्यादा अटैच होंगे। और ये जो पोर्शन होगा बीच वाला पोर्शन, यहाँ पे होंगे अटैच, लेकिन बहुत ही कम, बहुत ही कम आपको देखने मिलेंगे यहाँ पे अटैच। लेकिन सबसे ज्यादा जो पावर होता है कोई मैग्नेट का, सबसे ज्यादा ताकत जो होता है ना दोस्तों, वो किधर होता है, उसके कोनों पे होता है, यानी कि उसके पोल्स पे होता है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे प्रेजेंट होता है। और वही इसके magnetic field की बात करें, ये तो मैंने जस्ट एक अट्रैक्शन पॉइंट ऑफ व्यू बताया कि किस प्रकार वो जो भी आयरन के पार्टिकल्स होंगे, आयरन के या फिर कोबाल्ट के या फिर निकल के, वो किस प्रकार अटैच होते हैं, वो मैंने आपको बताया। लेकिन उसी प्रकार अगर मैं आपको यहाँ पे एक और चीज बताऊं, जैसे कि समझ लो ये मेरा मैग्नेट है, ठीक है, ये मेरा नॉर्थ है यहाँ पे और ये मेरा साउथ है। तो इसके क्या होते हैं, मैग्नेटिक लाइंस होते हैं। तो मैग्नेटिक लाइंस किस प्रकार होते हैं, अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करने की कोशिश करूंगा तो इस प्रकार आपको क्या करेंगे, मैग्नेटिक लाइंस जो है वो आपको देखने मिलेंगे, ठीक है ना। इस प्रकार से आपको मैग्नेटिक लाइंस आपको देखने मिलेंगे। और एक इसमें फंडा होता है, ये जो चीज आपको नजर आ रही है इसी को बोलते हैं दोस्तों मैग्नेटिक लाइंस। क्या बोलते हैं, एक magnetic line. Magnetic lines is nothing but एक तरीके का फोर्स होता है, एक जोन होता है ना, जैसे कि एक क्रिकेटर होता है जिसको ना स्ट्रेट खेलना अच्छा लगता है, तो उसका जोन क्या हो गया, आगे का तरफ, जैसे एमएसडी, ठीक है ना, हमारे धोनी सर जो है वो आगे की तरफ ज्यादा खेलते हैं, छक्का मारेंगे तो आगे लॉन्ग ऑन और लॉन्ग ऑफ के बीच में मारेंगे, वो उनका जोन हो गया। सेम उसी प्रकार जो मैग्नेट्स होते हैं ना, उसका जो जोन होता है वो इस प्रकार होता है, मतलब इसके रीच के बाहर अगर जाएंगे, यानी कि अगर कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, ठीक है, और मैग्नेट का जो जोन है यहां तक ही है, तो वो उसको खींच नहीं पाएगा, वो जो लोखंड होगा वो जो मैग्नेट होगा उसके ऊपर चिपक नहीं पाएगा, क्योंकि वो उसके जोन से दूर है। लेकिन वही इसके जोन के अगर वो नजदीक आ गया ना, इधर पे आ गया, तो मैग्नेट उसको अपनी तरफ खींच लेगा फटाक से और वो मैग्नेट के पास आके चिपक जाएगा। तो और इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक लाइंस बोलते हैं, करेक्ट है। ये चीज आपको समझ में आ रहा होगा। तो इस चीज को हम लोग बोलेंगे मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स, ठीक है, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स बोलते हैं। ये तो आपको पता है, ये मैग्नेट है आपका, ठीक है, ये चीज जो है वो आपका मैग्नेट है। और एक और चीज है यहाँ पे आपको बता दूं कि ये जो मैग्नेट का जो magnetic field है या फिर मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों, इसको एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था फैराडे, ठीक है ना, माइकल फैराडे बोलते हैं उनको। तो आ, मैं सरनेम खाली लिख रहा हूँ क्योंकि मेनली तो आप सरनेम के नाम से ही किसी भी साइंटिस्ट को जानते हो। तो फैराडे एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये मैग्नेट्स एंड मैग्नेटिज्म और मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस का जो फंडा है उन्होंने एक्सप्लेन किया था। और एक चीज उन्होंने क्या कहा था सबसे इंपॉर्टेंटली कि जो magnetic field इंटेंसिटी जो होता है ना, यहाँ पे मैं लिख के दिखाता हूँ आप लोग को क्या बोला मैंने कि जो magnetic field इंटेंसिटी यानी कि जो magnetic field है उसका ताकत बोल सकते हो आप, तो magnetic field इंटेंसिटी जो होता है ना वो लो होता है। कब लो होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये ध्यान से सुनना कि magnetic field इंटेंसिटी लो होता है जब मेरा ये जो लाइन ऑफ फोर्सेस होंगे ना ये क्या हो जाएंगे, स्पार्स हो जाएंगे। स्पार्स मतलब क्या होते हैं, थोड़े से कम, ठीक है ना, थोड़े से कम जब होते हैं तो आप बोल सकते हो कि मैग्नेटिक इंटेंसिटी क्या होगा, लो होगा। यानी कि जब मेरा जो मैग्नेटिक लाइन होते हैं, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ जो फोर्स था वो स्पैर्स होगा। स्पैर्स का मतलब होता है थोड़ा सा कम होना, मतलब कॉन्सेंट्रेशन का उल्टा होता है ना स्पैर्स, स्पैर्स मतलब थोड़ा सा कम। तो magnetic field इंटेंसिटी लो होगा जब ये कम होगा, ठीक है ना। मैग्नेटिक लाइंस अगर मैं कम बनाऊंगा तो उसका इंटेंसिटी कम हो जाएगा ऑटोमेटिकली। और जब मैग्नेटिक इंटेंसिटी जब ज्यादा मुझे चाहिए होगी, ठीक है ना, तो मैं क्या करूंगा, ये मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स जब डेंस रहेंगे, डेंस मतलब आप बोल सकते हो एक तरीके से कॉन्सेंट्रेटेड, यानी कि जब मेरा मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स क्या रहेगा, कॉन्सेंट्रेटेड रहेगा, मतलब बहुत ज्यादा रहेगा, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, जो magnetic field इंटेंसिटी रहेगा वो भी क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो दो चीज है, ये जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स है ये क्या होता है, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस, एक तरीके से फोर्स और एक जोन होता है जो कि मैग्नेट्स कैरी करता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स अगर ज्यादा रहेगा तो ऑटोमेटिकली जो magnetic field रहेगा या फिर magnetic field का इंटेंसिटी रहेगा, जो ताकत रहेगा, वो भी ज्यादा रहेगा। अगर ये कम रहेंगे मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स तो ऑटोमेटिकली magnetic field का इंटेंसिटी, ताकत जो रहेगा वो कम हो जाएगा। तो ये चीज आपको याद रखना है, क्लियर है। तो ये था हमारा आज का पहला टॉपिक। उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल सा फंडा था इसका। अगले टॉपिक के ऊपर चलते हैं कि जो magnetic field या फिर मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस जो हम लोग पढ़ रहे हैं ना, इसके प्रॉपर्टीज क्या होती है, क्या क्या विशेषताएं होती है, ये हमें जानना बहुत जरूरी है। तो चार से पांच इसकी प्रॉपर्टीज है, ये हम लोग ध्यान से देख लेते हैं, फिर हम लोग आगे के टॉपिक पे चलेंगे। बहुत ही जरूरी एंड बहुत ही ज्यादा सिंपल है, लेकिन आप लोग ध्यान दोगे तो ये आपको समझेगा, ठीक है। तो फटाफट से उसको भी देख लेते हैं। हेडिंग डाल दूंगा मैं हमारा सेकंड टॉपिक आज के लिए, जिसका नाम है दोस्तों properties of magnetic line of force, ठीक है। एक सेकंड आप रुक जाइए, बस मैं इसको रफ कर लूं, फिर हम लोग हेडिंग डाल देंगे। ओके, तो जैसे मैंने बोला, क्या नाम है हमारा, प्रॉपर्टीज हमें पढ़ना है, that is properties of properties of properties of क्या बोला मैंने, magnetic line of force, properties of magnetic line of force, properties of magnetic line of force. अब यहां पे एक चीज देखो, ये properties of magnetic line of force तो आपको ये चीज समझ में आ रहा है, करेक्ट है, बहुत ही सिंपल सा फंडा इसका। अब इसकी प्रॉपर्टीज क्या क्या है, जैसे हर एक चीज की एक प्रॉपर्टी होती है। पहली प्रॉपर्टी ये है कि जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स होते हैं दे आर ऑलवेज इमेजिनरी. ये वर्ड याद रखना। क्या बोला मैंने कि जो भी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस होते हैं वो क्या होते हैं, इमेजिनरी होते हैं। अब सवाल ये उठता है इमेजिनरी कैसे होते हैं, तो जैसे मैंने अभी आपको एक चीज ड्रॉ करके दिखाया, यहाँ पे एक मैग्नेट था और ये इसके क्या थे, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस थे, करेक्ट है ना। ये मेरा नॉर्थ पोल, ये मेरा साउथ पोल, ये उसके क्या थे, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस थे। तो क्या मुझे बताओ कि कभी भी अगर आपने मैग्नेट देखा है रियल लाइफ में, तो क्या आपको वो लाइनिंग्स यानी कि मैग्नेटिक जो जोन है उसका, जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स है, वो आपको नजर आता है क्या? नहीं नजर आता है, मतलब वो इमेजिनरी होती है, लेकिन वो होती है। एक उसका लिमिट होता है कि वहां तक जाएगा तो मैग्नेट उसको खींच लेगा, लेकिन उसके दूर चला गया तो मैग्नेट नहीं चिपक पाएगा। तो वो जो होता है वो इमेजिनरी होता है, यानी कि magnetic line of forces are imaginary in nature. ये आपका सबसे पहला प्रॉपर्टी था। सेकंड प्रॉपर्टी की अगर बात करूं, जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस होते हैं ना, वो ऑलवेज रन करते हैं नॉर्थ से साउथ, यानी कि जो मैंने आपको ये ड्रॉ करके दिखाया कि ये आपका नॉर्थ है, ठीक है, ये आपका साउथ है, ये नॉर्थ ये साउथ, तो हमेशा जो मैग्नेटिक लाइंस होगी वो इस तरफ से जाएगी, यानी कि नॉर्थ से निकला एंड साउथ की तरफ गया, नॉर्थ से निकला साउथ की तरफ गया, उसी प्रकार ये नॉर्थ से निकला साउथ की तरफ गया, नॉर्थ से निकला साउथ की तरफ गया, यानी कि जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स है वो कैसे रन होते हैं, इट ऑलवेज रन फ्रॉम, कहां से कहां जाते हैं, नॉर्थ से लेके कहां तक जाते हैं, साउथ तक जाते हैं। ये वर्ड आपको याद रखना है, करेक्ट है, बहुत सिंपल तरीका है इसको याद रखने का। ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पे एक और बहुत ही मजेदार कंसेप्ट और प्रॉपर्टीज है कि जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस होते हैं ना, वो हमेशा टेंशन के तौर पे रन करते हैं। जैसे कि कि मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स, अभी टेंशन का मतलब मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी, लेकिन आप पहले ये चीज ध्यान से सुनो कि मैंने बोला कि magnetic line of forces behave like a tension. Example अगर मैं बात करूं यहां पे स्ट्रेच स्प्रिंग, यानी कि ये जो चीज होती है ना, ये ढीले नहीं होते, ये जो फोर्स होते हैं बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। टेंशन, जैसे कि कोई चीज खींच के रखते हैं ना हम लोग, जैसे एक रबड़ है, रबड़ को खींच के रखा हमने रबड़ को, तो वो उसमें क्या होता है, एक टेंशन डेवलप हो जाता है। टेंशन मतलब ये वाला टेंशन नहीं होता, एक टेंशन मतलब होता है एक स्ट्रेच करना। जैसे हम लोग स्प्रिंग को खींचते हैं ना तो उसको स्ट्रेच करते हैं, तो उसमें जो भी, अ, like, uh, magnetic line of forces होता है वो ऑलवेज किसमें होते हैं, टेंशन में होते हैं। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं स्ट्रेच्ड स्प्रिंग, जैसे हमारा स्ट्रेच्ड स्प्रिंग होता है उसी प्रकार वो टेंशन में होता है, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ कंडीशन की अगर मैं बात करूं, ये तो आपको समझ में आ गया। अगर चौथा कंडीशन की और प्रॉपर्टीज की बात करूं कि जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स होते हैं they do not intersect with each other, ठीक है, do not intersect, intersect with each other, यानी कि वो एक दूसरे से कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करते। जैसे कि आपने यहां पे ही देख लिया ना कि कोई भी एक लाइन दूसरे लाइन से ओवरलैप नहीं करता, एक लाइन ऐसा है तो दूसरा लाइन ऐसा है, तीसरा लाइन ऐसा है, चौथा है, फिर नीचे भी सेम ऐसा है, ऐसा है, यानी कि कोई भी लाइन जो होते हैं मैग्नेटिक लाइन या आपस में इंटरसेक्ट नहीं करते। ये हो गया चौथा प्रॉपर्टी। एंड पांचवा प्रॉपर्टी जो है कि ये जो मैग्नेटिक लाइंस होते हैं ना, तो जितने मैग्नेटिक लाइंस होते हैं दैट इज नंबर ऑफ, ये पांचवा है हमारा, पांचवा है that is number of magnetic lines जो होता है, मैग्नेटिक लाइंस जो होता है, नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस, ये क्या डिटरमाइन करता है, determine the strength of, strength of magnetic field, यानी कि कितना ताकतवर मेरा magnetic field होगा वो कौन बताएगा, कैसे पता चलेगा, जितना हमारा मैग्नेटिक लाइंस होंगे। जैसे हमने अभी अभी स्टडी किया कि मैग्नेटिक लाइंस अगर ज्यादा होंगे तो magnetic field इंटेंसिटी भी ज्यादा होगा, तो सेम उसी प्रकार जितना नंबर ऑफ लाइंस होंगे, मैग्नेटिक लाइंस होंगे, उससे हमें पता चलेगा कि magnetic field का स्ट्रेंथ, ताकत कितना है, कितना उसका इंटेंसिटी है, वो हमें पता चलेगा। क्लियर है? तो ये थे कुछ properties magnetic line of forces के। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आप जिंदगी भर याद रखोगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये वाला। चलते हैं अगले टॉपिक के तरफ। दो छोटे छोटे टॉपिक्स बचे हुए हैं इस चैप्टर के अंदर एंड आज के इस लेक्चर में, तो उसको भी कंप्लीट करा देते हैं एंड फिर फाइनली आपका ये जो लेक्चर है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसी के साथ आपका चैप्टर भी जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो ध्यान से बने रहिए हमारे साथ, और दो टॉपिक है छोटे छोटे, उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम लोग आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे। बहुत ही मजेदार कंसेप्ट है, ये चीज आपके रियल लाइफ में होता है दोस्तों, तो इसको तो बिल्कुल स्किप नहीं कर सकते आप लोग, ठीक है। तो ध्यान से देखना। तो सबसे पहले बात, अभी जो नेक्स्ट टॉपिक मैं आपको बताने जा रहा हूं ये है आप लोग का अट्रैक्शन के ऊपर, यानी कि जो मैग्नेट्स है जो बचपन में आप खेलते होंगे, ये चीज आपको बचपन याद दिला देगा। अभी भी ऐसे भी आपका बचपन ही चल रहा है, लेकिन ये चीज अगर आपके पास मैग्नेट है ना तो करके देखना, जिसका नाम है, ये टॉपिक में लिखने जा रहा हूं, जिसका नाम है penetrating ability of a magnet, ठीक है, या फिर magnetic field. तो हेडिंग है हमारा penetrating, penetrating ability एबिलिटी, ठीक है ना, ability of magnetic field, ठीक है। कोई भी magnetic field का पेनिट्रेटिंग एबिलिटी कितना होता है और कैसे होता है, ये हम लोग को पढ़ना है। बचपन में आप सभी ने एक एक्सपेरिमेंट जरूर से किया होगा कि समझ लो कि एक मेरे पास एक बुक है, ठीक है ना, या फिर एक बुक बोल सकते हो, या फिर एक ये समझ लो एक पेपर है, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या रखा है, एक मैग्नेट लाया हुआ है, ठीक है, ये नॉर्थ पोल वाला और ये साउथ पोल वाला एक मैग्नेट लाया हुआ है, ठीक है। ये मैग्नेट आपको दिख रहा है और ये पेपर के नीचे जो है ना वो खिल्ले हैं, बहुत सारे खिल्ले, नेल्स होते हैं ना, नेल्स, ठीक है ना, ये नेल्स है, आयरन के बने हुए नेल्स है। तो होगा क्या कि जब भी आप ये पेपर के ऊपर भी मैग्नेट लाओगे, मैं आपको ये चीज़ ना अपने हाथों पे करके दिखाता हूँ, मैग्नेट तो मेरे पास है नहीं, जब भी आएगा तो मैं आपको प्रैक्टिकल तो बताने वाला हूँ, don't worry, ठीक है। तो अभी समझ लो कि ये मेरा पेपर है, ठीक है ना, या फिर हाथ भी पकड़ लो, ठीक है ना, हाथ समझ लो। मैंने क्या रखा है, यहाँ पे बहुत सारे मैंने खीले रखे हुए हैं, बहुत सारे खीले रखे हैं और जस्ट मेरा हाथ उसके नीचे ऊपर है और मैं ऊपर से मैग्नेट लाता हूँ। तो मैग्नेट के पास एक ऐसा पावर होता है दोस्तों, ये आपने शायद समझ पा रहे हो कि नहीं पता नहीं, बट ध्यान से इमेजिन करो कि मैग्नेट के पास एक ऐसा पावर होता है कि वो आपके हाथ के अंदर से भी जाके खींच सकता है वो आयरन को, यानी कि आपका हाथ है बीच में, आयरन इधर पे, इधर पे लोखंड है, इधर पे कुछ लोखंड है, खिल्ले के टुकड़े हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपका मैग्नेट है और उसके बीच में हाथ है, तो भी वो चिपक जाएगा उससे। क्यों? क्योंकि आपके हाथ के अंदर से मैग्नेटिक लाइन जो होती है, magnetic field जो होता है वो घुस सकता है, चाहे वो पेपर हो, चाहे वो आपका हाथ है, चाहे वो थोड़ा सा मोटा चीज़ है। लेकिन बहुत मोटा चीज़ है, जैसे कि आपने इतना मोटा बुक रख दिया तो उसमें से वो चिपक नहीं पाएगा, क्योंकि मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स इतने मोटे चीज़ में से पास नहीं हो पाएंगे, उसका जो मैग्नेटिक लाइन का जो इंटेंसिटी था वहां पर खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर कोई पतला चीज़ है, छोटा चीज़ है, जैसे कि एक शीट ऑफ पेपर है, कोई पतला पेपर है एकदम, तो आप मैग्नेट रख दो एक साइड, दूसरे साइड कोई भी आयरन के टुकड़े, लोखंड के टुकड़े रख दो, तो वो जाके उसके ऊपर चिपक जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग बता सकते हैं कि मैग्नेट के पास क्या होता है, पेनिट्रेटिंग एबिलिटी होता है। पेनिट्रेटिंग एबिलिटी मतलब किसी की सामान के अंदर वो घुस सकता है, मतलब फिजिकली नहीं घुस रहा है, वो खुद से नहीं घुस रहा है, वो अपना ताकत जो है, यानी कि जो उसका अट्रैक्शन करने का, खींचने का, चिपकने का जो ताकत है वो पास कर सकता है किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर से। क्लियर है? तो आपने किया होगा ये एक्सपेरिमेंट, बहुत बचपन में हम लोग बहुत सारा चीज करते हैं, एक पेपर ले लेते हैं, इस पर चिपका दिया और मैग्नेट इसके ऊपर चिपका दिया तो पेपर भी चिपक जाता था, करेक्ट है, ये आपने किया होगा। तो इसी चीज को हम लोग बोलते हैं penetrating ability of a magnet. तो यही था बस, इतना छोटा सा टॉपिक आपको बस याद रखना है कि कभी आपको कोई पूछेगा क्या होता है पेनिट्रेटिंग एबिलिटी मैग्नेट का, तो आप बता सकते हो इस प्रकार की मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस जो होते हैं वो एक कोई भी ऑब्जेक्ट, मतलब उसका थिकनेस के ऊपर डिपेंड करता है। अगर कोई पतला ऑब्जेक्ट है तो उसके अंदर से घुस के वो वो चीज़ों को अट्रैक्ट कर सकते हैं, उसके साथ वो चिपक सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अब एक लास्ट टॉपिक बचा हुआ है जिसका नाम है मेटल डिटेक्टर्स। ये तो बहुत ही कॉमन चीज़ है और ये आपने सभी ने देखा होगा। मेटल डिटेक्टर्स क्या होता है, अगर आप मैं आपको डायग्राम बना के दिखाऊं तो आपने जरूर से देखा होगा। कभी आप शॉपिंग करने के लिए मॉल गए होंगे, ठीक है, या फिर कभी आप रेलवे स्टेशन गए होंगे, तो इस प्रकार क्या होता है, एक दरवाजा होता है लोखंड का, इस प्रकार का एक गेट लगा होता है, ठीक है। इसमें कुछ तो इंडिकेटर्स लगे होते हैं, आपने देखा होगा, कुछ ऐसे इंडिकेटर्स होते हैं, सायरन्स लगे होते हैं। तो जैसे आप एक यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड आदमी कोई है खड़ा रहता है फॉर एग्जांपल, ठीक है, कोई आदमी है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एक आदमी खड़ा रहता है। तो बेसिकली क्या होता है, डायग्राम मेरा बहुत खराब है, बट डेफिनेटली ये चीज़ आप बस इमेजिन करो कि आप कभी भी मॉल वगैरह में गए होंगे तो जैसे आप एंट्री लेते हो गेट से, तो गेट के अंदर ही आपको देखने में मिलेगा कि ऐसा एक रेक्टेंगल शेप में एक मेटल डिटेक्टर्स होता है। जैसे उसके अंदर से आप घुस के जाते हो तो उसमें पेप पेप आवाज़ आता है और आप उनके हाथ में एक ऐसा जैसे रैकेट होता है ना, बैडमिंटन खेलते हो तो वैसे ही एक रैकेट जैसा एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको मेटल डिटेक्टर भी बोलते हैं। वो आपके शरीर में से ऐसा घुमाते हो लोग, ताकि ये देखने के लिए कि आपके शरीर के अंदर या फिर आप जो सामान लेके जा रहे हो, बैग लेके जा रहे हो या फिर जो भी सामान है आपके पास, उसके अंदर कुछ ऐसा चीज तो नहीं है जो अलाउ नहीं है अंदर, ठीक है। तो मेटल डिटेक्टर्स बेसिकली ये तो आपको समझ में आ गया होगा, तो एक्सप्लेन करने की जरूरत ही नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पे बता दूं कि मेटल डिटेक्टर्स क्या होते हैं। इसका मेन फंक्शन होता है, the main function of this machine is totally based upon the electromagnets. यानी कि ये जो गेट होता है ना लोखंड का, ये लोखंड का गेट दिखता है, लेकिन ये एक्चुअली में क्या होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते हैं, यानी कि मैग्नेट से बने हुए एक तरीके से डिवाइस होते हैं जिसके अंदर पावर के थ्रू यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू यहाँ पे उसको मैग्नेट बनाया गया है, इसको इलेक्ट्रोमैग्नेट बोलते हैं। और इलेक्ट्रोमैग्नेट के अंदर जैसे ही आप पास होगे तो आपके पास अगर कोई भी सामान है, किस चीज़ का, मेनली आयरन का या फिर स्टील का देखा जाता है, ठीक है ना। तो आयरन का या फिर स्टील का अगर सामान है तो वो क्या करेगा, उसके अंदर बीप होने लगेगा, बीप बीप करके बीप होने लगेगा, और जिससे आपको पता चल जाएगा या फिर जो चेक करने वाले जो सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं उनको पता चल जाएगा कि आपके पास कुछ ऐसा सामान है जो कि खतरनाक हो सकता है। जैसे कि बहुत सारे जगह पे, जैसे कि आप देखोगे कुछ जहाँ पे सिक्योरिटीज ज़्यादा होती है, जैसे मॉल हो गया, रेलवे स्टेशन हो गए, एयरपोर्ट्स हो गए, बस स्टैंड्स वगैरह हो गए, वहाँ पे कुछ लोग क्या करते हैं, लाइक टेररिस्ट जो होते हैं वो गन लेके जा सकते हैं, कुछ ऐसे नाइफ्स होते हैं बड़े बड़े वो लेके जा सकते हैं, ठीक है ना, बड़े बड़े हथियार लेके जा सकते हैं। तो उस चीज़ से मतलब पता लगाने के लिए, ठीक है ना, क्योंकि आप नॉर्मली कुछ लोग होते हैं जो शरीर के अंदर डाल देते हैं, ठीक है, बैग के अंदर छुपा देते हैं, तो वो बैग चेकिंग नहीं करते ना, हर लोग बैग चेकिंग नहीं करते, तो सीधा आप इसके अंदर से पास हो जाएंगे तो उनको पता चल जाएगा कि कितना भारी अमाउंट ऑफ स्टील या फिर कितना भारी अमाउंट ऑफ जो आयरन का टुकड़ा है वो आप लेके जा रहे हो, तो उससे पता चल जाता है। एंड जब उनको शक होता है कि आपके पास कुछ ऐसा सामान है तो फिर वो चेक करते हैं बैग को, ठीक है। तो इस तरह से लाइक लोगों की हिफाजत होती है, हमारी कंट्रीज़ की हिफाजत होती है, और ऐसे जगह जैसे मॉल, रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट, ठीक है ना, ये सब जगह पे सुरक्षा मेंटेन रहती है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो it is mainly use in bus stand है, रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट्स, बिल्डिंग, ठीक है ना, आजकल बहुत सारी जगह पे यूज है, मॉल्स वगैरह में यूज होते हैं, ठीक है। और कोई प्रीशियस आर्टिकल तो नहीं है आपके पास, कुछ ऐसा चीज़ तो नहीं है, इस चीज़ को डिटेक्ट करता है मेटल डिटेक्टर। एंड मेनली किसके ऊपर डिपेंड करता है, it is all dependent upon the electromagnet, और पूरा मैग्नेट का ही खेल है, इसीलिए इस चैप्टर के अंदर आपको ये टॉपिक पढ़ना था जिसका नाम था Properties of Magnetic Field, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है जिसका नाम है मेटल डिटेक्टर्स, ये होता है कंप्लीट। एंड इसी के साथ हमारा ये जो आज का लेक्चर है ये भी होता है समाप्त। और दोस्तों इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है Properties of Magnetic Field, ये भी होता है टोटली कंप्लीट। तो आज हो गया हमारा नाइनटीन्थ चैप्टर भी खत्म, बस एक चैप्टर आपका बचा हुआ है, ठीक है, ट्वेंटी चैप्टर, तो उसको भी हम जल्द से जल्द आपके लिए लेकर आ जाएंगे। एंड पूरी कोशिश करेंगे दो से तीन लेक्चर के अंदर ही उसको भी खत्म कर दे और आपका पूरा का पूरा सेवन स्टैंडर्ड का science है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे हमारे नए Lecture video में जिसमें हम आपके लिए नया चैप्टर लेके आएंगे। तो ये वीडियो एंड ये चैप्टर आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है थोड़ा भी यूजफुल लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, दिल से लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को। बहुत मेहनत करते हैं दोस्तों वीडियोस बनाने में, तो फटाफट से शेयर कर देना वीडियो को। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे ना आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.